Hello and welcome to the channel Shining Stars always with you and today we'll see non traditional notions. अगर आप पुराने जो इसके पार्ट्स मैंने बनाए हुए हैं उसका एक्सप्लेनेशन चाहते हैं, पूरे चैप्टर का डिस्क्रिप्शन चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है उस पर जाकर के क्लिक कीजिएगा। Let's start with non traditional notions. पिछले पार्ट्स में हमने ट्रेडिशनल नोशंस पढ़ा है जिसमें हमने मेनली हथियारों की बात की है, ठीक है, यानी कि वेपन्स की बात की है। नॉन ट्रेडिशनल नोशंस में वो हमले, वो खतरे आ जाते हैं हम पर जिसमें कि हथियार इन्वॉल्व नहीं होते, लेकिन वो फिर भी एक सिक्योरिटी का खतरा होते हैं, ठीक है। उसमें हम नॉन ट्रेडिशनल नोशंस की बात करते हैं। अब ट्रेडिशनल सिक्योरिटी की जब हम बात करें कि हमको ट्रेडिशनल नोशंस में किसको बचाना होता है, एक कंट्री को बचाना होता है, उसकी जो टेरिटरी है, उसका जो एरिया है उसको बचाना होता है और वहाँ की गवर्नमेंट को बचाना होता है। जबकि नॉन ट्रेडिशनल कंसेप्शंस में हमको सिक्योर किसको करना होता है, मतलब किसकी सिक्योरिटी मायने रखती है, सिर्फ कंट्री की नहीं बल्कि उन, उन कंट्री में रहने वाले उन इंडिविजुअल्स की, लोगों की, कम्युनिटीज़ की, ग्रुप्स की और जितनी भी ह्यूमन काइंड है, मतलब सब कुछ, ठीक है, उसकी सिक्योरिटी मायने रखती है। इसीलिए हम नॉन ट्रेडिशनल व्यूज़ में आ, की सिक्योरिटी को क्या कह सकते हैं, ह्यूमन सिक्योरिटी और ग्लोबल सिक्योरिटी भी कह सकते हैं। देन अब ह्यूमन सिक्योरिटी की बात आई, ठीक है। देखो अब तुम लोग ये पूछोगे कि ह्यूमन सिक्योरिटी और स्टेट सिक्योरिटी सेम ही तो होती है, कि मतलब अगर स्टेट सिक्योर है तो यानी कि वहां पर रहने वाले लोग भी तो सिक्योर होंगे ऑब्वियसली। जैसे मान लो अगर बाहर से कोई मिलिट्री अटैक आता है और ये हमारी कंट्री पर भी खतरा है और वहाँ के रहने वाले लोगों पर भी खतरा है, तो अगर कंट्री उसको फाइट करके उसको हरा देगी तो वहाँ के लोग सिक्योर ऑटोमेटिकली हो जाएंगे। लेकिन ऐसा हर केस में नहीं होता। क्यों नहीं होता? ज़रूरी नहीं है कि फॉरेन अटैक से कि आ, कोई व्यक्ति वहाँ पे ऐसा भी हो जाता है कि गवर्नमेंट सिक्योर हो जाती है लेकिन वहाँ के लोग सिक्योर नहीं होते। अब जैसे तुम एक बहुत क्लासिक एग्जाम्पल है अडोल्फ हिटलर वाले टाइम का ले लो, जब जर्मनी में ज्यूज़ को मारा जा रहा था, ठीक है, और बाकी बाकी कम्युनिटीज़ मतलब सिक्योर थी, बाकी ज्यूज़ जो है वो अनसिक्योर थे। Even if Germany as a whole was a secure country और उसकी गवर्नमेंट तो सिक्योर थी, लेकिन वहाँ पे जो रहने वाले ज्यूज़ थे वो सिक्योर नहीं थे। इसके अलावा अगर कोई कंट्री में जो लोग हैं वो वहाँ पे भुखमरी से मर रहे हैं, ठीक है, तो कहीं ना कहीं सिक्योरिटी वहाँ पर ख़त्म हो जाती है वहाँ के लोगों की। उनको फूड सिक्योरिटी है नहीं, खाने की सिक्योरिटी बिल्कुल भी नहीं है। चाहे वहाँ की गवर्नमेंट पर यहाँ या वहाँ की स्टेट पर कोई ख़तरा नहीं है दूसरी स्टेट से, लेकिन फिर भी वहाँ के लोग सिक्योर नहीं हैं।
अब देखो ह्यूमन सिक्योरिटी या फिर non traditional conceptions of security में भी दो पार्ट्स आ जाते हैं, ठीक है। इन द सेंस कि इसके भी कई सारे पार्ट्स हैं। देखो सारे जितने भी इनके पार्ट्स हैं, कोई भी ह्यूमन सिक्योरिटी हो, वो ये तो अग्री करते हैं कि प्राइमरी गोल जो है वो वहाँ के लोगों को प्रोटेक्ट करना है, इंडिविजुअल्स को प्रोटेक्ट करना है। अब कई सारे कंसेप्शंस ह्यूमन सिक्योरिटी के आ जाते हैं। नैरो कंसेप्ट क्या है ह्यूमन सिक्योरिटी का कि हमको, अ, कम्युनिटीज़ और इंडिविजुअल्स को इंटरनल वायलेंस से बचाना है, यानी कि अगर किसी कंट्री में, कंट्री एज अ होल तो सिक्योर है, लेकिन वहाँ की कंट्री में अगर जीनोसाइड हो रहा है, लोग एक दूसरे को धर्म के नाम पर मार रहे हैं या फिर अपने कल्चर के नाम पर मार रहे हैं, और ऐसा नहीं होना चाहिए। मतलब अगर हमें ट्रेडिश-, नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी या ह्यूमन सिक्योरिटी चाहिए तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। ये तो है ह्यूमन सिक्योरिटी का नैरो कंसेप्ट। इसके बाद है ह्यूमन सिक्योरिटी का ब्रॉड कंसेप्ट। ह्यूमन सिक्योरिटी के ब्रॉड कंसेप्ट में क्या है कि, अ, ह्यूमन लाइफ सिर्फ, अ, इंटरनल वायलेंस से ही इनसिक्योर नहीं होती, ह्यूमन लाइफ और भी इनसिक्योर हो सकती है अगर वहाँ पे लोग भूखे मर रहे हैं या वहाँ पर कोई ऐसा डिजीज़ है, कोई रोग है, उससे लोग मर रहे हैं, या किसी नेचुरल डिज़ास्टर से लोग मर रहे हैं, तो वो भी गलत है और हमें वहाँ के लोगों को इन चीज़ों से भी बचाना चाहिए। और इसकी ब्रॉडेस्ट फॉर्मुलेशन जो है वो ये कहती है कि हमें ह्यूमन सिक्योरिटी को, अ, उन सारे थ्रेट्स से बचाना चाहिए जो ह्यूमन डिग्निटी को थ्रेट है। और इसके साथ ही वहाँ के लोगों को देखो तीन चीज़ें हैं, एक तो नैरो कंसेप्ट है, एक ब्रॉड कंसेप्ट है, और इसके बाद इसकी ब्रॉडेस्ट फॉर्मुलेशन जो है वो ये है कि हमको एक तो इकोनॉमिक सिक्योरिटी होनी चाहिए कि मतलब लोगों के पास, अ, इतना रुपया होना चाहिए कि वो अपनी बेसिक नेसेसिटीज़ को फुलफिल कर सकें। और इसके अलावा जो भी उनकी डिग्निटी को एज ए ह्यूमन डिग्निटी को थ्रेट है वो भी चीज़ ख़त्म होनी चाहिए, ठीक है। ये चीज़ें ब्रॉडेस्ट फॉर्मुलेशन में आती है। ब्रॉडेस्ट फॉर्मुलेशन कहता है कि ह्यूमन को कहीं पर भी, अ, फ्रीडम फ्रॉम वांट होनी चाहिए, मतलब कि ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए जो कि उसे बेसिक चीज़ें भी ना मिल पाए और उसकी इच्छाएँ रह जाए अपनी ह्यूमन डिग्निटी को बचाने के लिए। इसके अलावा फ्रीडम फ्रॉम फियर, वो किसी भी, अ, कोई भी डर ना हो उसके मन में और वो, अ, फ्रीली जो है जी सके। Just for a revision, let me once again tell you, narrow concept only from the internal violence, then broad concept, uh, from hunger, disease, natural disaster, and then its broadest formulation, economic security और threats to human dignity, ये वाला। तो तीन चीजें हैं, ठीक है। Then let's see the idea of global security.
देखो, क्योंकि हमारा वर्ल्ड जो है इतना ज़्यादा इंटीग्रेट कर चुका है, ग्लोबलाइजेशन हर जगह पे हो रहा है, तो कुछ थ्रेट्स भी ऐसे हैं जिसको हम आ, सिर्फ अकेले ही सॉल्व नहीं कर सकते। देर आर सम थ्रेट्स जिसमें कि ये बहुत ज़रूरी है कि सारी कंट्रीज़ मिलकर के उसको जो है ख़त्म करें। पहला जैसे कि थ्रेट हुआ ग्लोबल वार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग यानी कि जो हमारे जो अर्थ का इतना टेम्परेचर बढ़ रहा है, हम इतना पॉल्यूशन कर रहे हैं, इतना इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है और जिसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही है। अब अगर किसी एक कंट्री ने अपना पॉल्यूशन कम भी कर लिया या फिर आ, कुछ मेथड्स भी अपना लिए तो उसका ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। सारी कंट्रीज़ को वर्ल्ड की मिल करके ग्लोबल वार्मिंग पे काम करना पड़ेगा, तभी उसका फ़र्क पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं ग्लोबल वार्मिंग हम हमको ग्लोबल इनसिक्योर भी बनाती है, क्योंकि ये हमारी डिग्निटी, हमारी लाइफ पर खतरा है। कि ग्लोबल वार्मिंग होगी तो ग्लेशियर्स पिघलेंगे, ग्लेशियर्स पिघलेंगे तो जो लैंड एरिया है वो भी सी के अंडर आ जाएँगे, जो लो लाइंग है। जैसे कि मालदीव्स है वो बहुत नीचे है। एक बार तो मालदीव्स ने अपनी सी के अंदर ही एक कॉन्फ्रेंस की थी दुनिया को ये संदेश देने के लिए कि आप जिस तरह से ग्लोबल वार्मिंग कर रहे हैं, हम तो कुछ सालों में डूब ही जाएँगे। तो ग्लोबल वार्मिंग भी एक ग्लोबल थ्रेट है हमारे लिए और इसका जो सोल्यूशन है ये भी हम सभी मिलकर ही निकाल सकते हैं सारी कंट्रीज। देन इसके अलावा इंटरनेशनल टेररिज्म, ठीक है, टेररिज्म जो मतलब ग्लोबल होता है, जो कई कंट्रीज़ को नुकसान पहुंचा रहा है, वो भी अगर हम उसको ग्लोबली फाइट करेंगे तभी कुछ हो पाएगा। देन इसके अलावा हेल्थ और एपिडेमिक्स जैसे कि एड्स, बर्ड फ्लू और ये सब, ठीक है। तो हर कंट्री अगर एक कोई अकेली कंट्री इन प्रॉब्लम्स से डील नहीं कर सकती। और आगे चलकर तो ये भी होगा कि आ, किसी कुछ पर्टिकुलर कंट्रीज़ को पूरे वर्ल्ड की प्रॉब्लम्स का अकेला हर्जाना ज़्यादा भुगतना पड़ेगा। जैसे कि ग्लोबल वार्मिंग करेंगे तो सारी कंट्रीज मिल करके, लेकिन Bangladesh twenty percent of the Bangladesh डूब जाएगा, पूरा मालदीव्स डूब जाएगा और थाईलैंड भी आधा डूब जाएगा, ठीक है। तो यानी कि ग्लोबल वार्मिंग कर तो सारे रहे हैं, लेकिन हर्जाना इन कंट्रीज को ज़्यादा भुगतना पड़ रहा है। Then is new sources of threats. अब नए जो प्रॉब्लम्स निकल करके आ रही हैं, नए हमले हम पर निकल करके आ रहे हैं, उसके, उसको हम देखेंगे। देखो टेररिज्म, टेररिज्म क्या होता है? Terrorism refers to the political violence that target civilians deliberately and indiscriminately. Terrorism का मतलब है पॉलिटिकल वायलेंस करना, वहाँ के जो आम नागरिक हैं वहाँ के जो आम नागरिक हैं उनको निशाना बना करके उनको टारगेट करना और उनको प्रॉब्लम पहुंचाना, ठीक है। जब टेररिज्म दो या दो से ज़्यादा कंट्री के ऊपर एक ही टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन मतलब टेररिज्म फैल रहा होता है और उसको हम इंटरनेशनल टेररिज्म कह देते हैं। एक बार टेक्स्ट की लाइन हम पढ़ते हैं, international terrorism involves the citizens और territory of more than one country. अगर कोई टेररिज्म में एक या एक से दो दो या दो से ज़्यादा कंट्री होंगी, दैट इज़ इंटरनेशनल टेररिज्म। अब ये टेररिस्ट लोग ऐसा करते क्यों हैं? ये पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट या कंडीशन को चेंज करने की कोशिश करते हैं थ्रू फोर्स। जानबूझ के आम नागरिकों को निशाना बनाते हैं ताकि वो जो वहाँ की गवर्नमेंट है वहाँ से अपना काम निकलवा सकें। जो वो अगर यहाँ यहाँ पे अगर वो लोगों को निशाना नहीं बनाते तो वो गवर्नमेंट अपना काम वो चीज़ नहीं करती। तो ताकि गवर्नमेंट पे प्रेशर बना सके, इसीलिए वहाँ के लोगों को पकड़ते हैं और उनके साथ जो भी करते हैं मतलब उनको निशाना बनाते हैं। That is terrorism. And of course ये थियोरेटिकल डेफिनेशन है। आई होप आपको पता होगा कि टेररिज्म क्या होता है। देन uh, कुछ क्लासिक एग्जांपल्स हैं टेररिज्म के, जैसे कि प्लेन को हाईजैक कर लेना। uh, कोई प्लेन मान लो उड़ रहा है, जैसे मान लो इंडिया से, जैसे मुंबई से दिल्ली उड़ रहा है और बीच में किसी ने हाईजैक कर लिया, या हमारी कोई इंटरनेशनल फ्लाइट उड़ रही है या किसी भी कंट्री की उड़ रही है, उसको हाईजैक करके कहा कि हम लोग आपके ये जो जितने भी आम नागरिक हैं इनको छोड़ेंगे नहीं और आप हमारी ये मांगे मान लो, तो ये है। या फिर बॉम्ब्स लगाना ट्रेन्स, कैफ़ेज़, मार्केट्स में। अब जैसे ट्वेंटी सिक्स इलेवन के हमले हुए थे छब्बीस ग्यारह के मुंबई में, नाइन इलेवन के अटैक्स हुए थे अमेरिका में, ये सब आ, इसी वजह से हुए थे, ठीक है, टेररिज्म की वजह से हुए थे। देखो, जब नाइन इलेवन के हमले से पहले भी टेररिज्म एग्जिस्ट करता था, लेकिन जब 11 सितंबर 2001 में अमेरिका पे टेररिस्ट हमला अलकायदा ने किया, तब से इस इस टॉपिक को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जा रही है, ठीक है। Now let's see human rights. अब देखो, ह्यूमन राइट्स के तीन टाइप्स हैं। पॉलिटिकल राइट्स, जिसमें कि फ्रीडम ऑफ स्पीच और असेंबली, आपको वोट करने का अधिकार और जितने भी पॉलिटिकली पॉलिटिकल चीज़ें हैं उसका उसका सब कुछ पॉलिटिकल राइट्स में आता है। Then social and economic rights. Social rights में जैसे कि आप किसी भी व्यक्ति को कम्युनिटी के आधार पर ऐसे डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते, उसकी रेस के आधार पर नहीं कर सकते। इकोनॉमिक राइट्स यानी कि हर किसी को मिनिमम वेज का अधिकार हो और फार्मर्स को कोई एक्सप्लॉइट ना कर सके तो ये सब सोशल एंड इकोनॉमिक राइट्स पर आते हैं। देन तीसरे टाइप ऑफ़ राइट्स होते हैं rights of the indigenous people यानी कि जो जो इंडिजीनियस पीपल हैं, जो ट्राइबल्स वगैरह हैं, जो ट्राइब्स वगैरह हैं, उनके राइट्स ठीक है? तो ये तीन राइट्स जो हैं हमारे आते हैं। अब वेल ओके सो जब से ओके, सो ये हम सिक्योरिटी में डिस्कस क्यों कर रहे हैं? यार देखो ह्यूमन राइट्स वायलेशंस होते हैं तो उसी की बात हम यहाँ पर करने वाले हैं ठीक है? अब यहाँ पर एक छोटी सी हालाँकि ये इमेज जो है ये बाद के लिए है क्योंकि जब हम पॉवर्टी की बात करेंगे तब की है। नीचे लिखा हुआ है ही डजेंट एग्जिस्ट कि वो एग्जिस्ट ही नहीं करता। यहाँ पर एक पुअर व्यक्ति बैठा है साइड में कोई ह्यूमन डिग्निटी नहीं है एज ए ह्यूमन उसको बेसिक कोई वो नहीं समझ रहा, उसकी लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं, उसकी तरफ़ कोई ध्यान नहीं है, किसी का भी ध्यान नहीं है। ऐसे ही वो इस धरती पर आया और ऐसे ही चला जाएगा। तो ही डजेंट एग्जिस्ट लोगों को कोई मतलब ही नहीं है कि कोई ऐसे व्यक्ति भी हैं या गवर्नमेंट्स को तो यही सरकैज्म इस फ़ोटो में किया गया है। Then यहाँ पर एक छोटा सा कार्टून है why do have to why do we always have to look outside when talking about human rights violation? Don't we have examples from our own country? Uh, यार इट्स नॉट दैट कि हम सिर्फ़ बाहर में बाहर के ह्यूमन राइट्स वायलेशंस के बारे में ही बोलते हैं। काफ़ी सारी ऑर्गेनाइजेशंस ऐसी हैं जो कि जो कि कंट्री में जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रहे हैं उसके बारे में भी बोलती है। देन अब हम ह्यूमन राइट्स वायलेशन की बात करें तो देखो जब इराक ने कुवैत को इन्वेड किया या फिर रवांडा में जब जीनोसाइड हुआ, जो दो कम्युनिटीज़ आपस में भिड़ करके एक दूसरे को मार काट रही थी, या फिर जब इंडोनेशिया की मिलिट्री किलिंग हुई, जब वहाँ पे जो ईस्ट ईस्ट तिमोर एक ऐसा एक्चुअली देश है जिसपे इंडोनेशिया अपना हक जताने की कोशिश करता है और वहाँ पर मिलिट्री ले गया था और वहाँ पे ईस्ट तिमोर में भी लड़ाई वगैरह हो गई थी। तो अब इन चीज़ों को देख करके, ये जो चीज़ें हुई, इन चीज़ों को देख करके एक डिबेट उभरा है। अब लोग ये सोचने लगे क्या यूएन को ये कोशिश करनी चाहिए कि वहाँ पे जो लोगों का ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रहा था, उसको बचा सके यूएन। अब कुछ लोग तो कुछ एक्सपर्ट्स और कंट्रीज़ तो कहते हैं कि हाँ ऐसा करना चाहिए। क्योंकि यूएन कार्टर को, यूएन कार्टर में ऐसा है कि यूएन को इतना पावर दी जाए कि इंटरनेशनल कम्युनिटी अपने हाथों में हथियार, आर्म्स ले सकती है अगर उसे ह्यूमन राइट्स बचाने हो।
लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, जो पावरफुल स्टेट्स हैं, उनके जो नेशनल इंटरेस्ट्स हैं, वो ही डिटरमाइन करेंगे कि यूएन को कहाँ पर एक्ट करना चाहिए ह्यूमन राइट्स में और कहाँ पर नहीं। Okay then next is global poverty देखो ग्लोबल पॉवर्टी एक अनदर इनसिक्योरिटी का रीज़न है। अब की जो पॉपुलेशन है, ये पुराना डाटा है, आपके बुक्स में भी नया डाटा आ गया होगा सेवन सिक्सटी करोड़ का, ठीक है? तो हमारी आज की पॉपुलेशन सेवन सिक्सटी करोड़ हो गई है और कुछ सालों में ये पॉपुलेशन हज़ार करोड़ भी हो जाएगी। तो जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ रही है, गरीबी भी बढ़ रही है और इनसिक्योरिटी भी हो रही है। लोगों को खाने को ही नहीं है मतलब इतना प्रॉब्लम हो रही है, इतनी फ़ूड इनसिक्योरिटी इतनी प्रॉब्लम्स ठीक है। वर्ल्ड अभी करंट की बात करें तो world's half population growth world की जो आधी पॉपुलेशन किन कंट्रीज़ में बढ़ रही है, सिर्फ़ सिक्स कंट्रीज़ में India China Pakistan Nigeria Bangladesh और Indonesia. India and China are the most populous country of the world तो इनका नाम तो आना ही था, इसके अलावा भी ये जो चार कंट्रीज़ हैं, इनमें भी बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। अब तुम देखोगे कि ना एक पैटर्न फॉलो हो रहा है कि ना जो गरीब देश हैं, उनमें पॉपुलेशन बहुत जल्दी बढ़ेगी और बहुत और ट्रिपल ही हो जाएगी अगले पचास सालों में तो। और ये जो अमीर नेशंस हैं, उनकी पॉपुलेशन कम हो रही है। इटली में तो ऐसा इंस्टांस था जहाँ पर वो लोग पैसे दे रहे हैं लोगों को मतलब कि पॉपुलेशन बढ़ाने के या फिर बाहर के लोगों को ये कोशिश कर रही हैं कि आप लोग हमारी कंट्री में आकर के रह लो। क्योंकि यार कम पॉपुलेशन भी कंट्री के लिए अच्छी नहीं होती, क्योंकि कंट्री के पूरे रिसोर्सेज यूटिलाइज नहीं कर पाते। रिसोर्सेज को यूटिलाइज करने के लिए ह्यूमन ही नहीं है तो फिर कंट्री कैसे प्रोग्रेस करेगी? और ज़्यादा पॉपुलेशन भी सही नहीं है क्योंकि रिसोर्सेज कम पड़ जाते हैं तो पॉपुलेशन इक्वल होनी चाहिए, ठीक है, प्रपोर्शनेट होनी चाहिए। अब जो अब लेकिन यहाँ पर हम आए तो रिच कंट्रीज़ का पॉपुलेशन श्रिंक कर रही है। अब रिच कंट्रीज़ हैं जिनकी पॉपुलेशन श्रिंक कर रही है, यानी कि कम कर रही है, तो वो और ज़्यादा रिचर हो जाएँगे, वो एज ए इंडिविजुअल उनके पास ज़्यादा पैसे हो जाएँगे। और जो बेचारी पुअर कंट्रीज़ हैं जिनके पास ऑलरेडी पैसा नहीं है, उनकी पॉपुलेशन बढ़ रही है तो वो पैसा और बढ़ जाएगा, तो वो और ज़्यादा पुअर हो जाएँगे। तो इसका एक बहुत ही बुरा इम्पैक्ट पड़ेगा ग्लोबल पॉवर्टी पर पॉपुलेशन का। Okay so this is the thing. और काफ़ी कम कंट्रीज़ हैं जो अपनी पॉपुलेशन, जो पुअर कंट्रीज़ हैं अपनी पॉपुलेशन कम करने में um, कर पाई हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक बहुत ही अच्छा ग्राफ है, you can have a look. It's not a graph, मतलब it's a newspaper clipping, आप देख सकते हैं।
Okay, then is poverty जो है ग्लोबल साउथ, देखो ग्लोबल साउथ और ग्लोबल नॉर्थ ऐसा कुछ ऑफिशियल um, नहीं है, लेकिन ग्लोबल नॉर्थ रिच कंट्रीज़ को कहा जाता है क्योंकि ज़्यादातर रिच कंट्रीज नॉर्थ हेमिस्फेयर में ही है, और ग्लोबल साउथ पुअर कंट्रीज़ को कहा जाता है क्योंकि ज़्यादातर पुअर कंट्रीज़ साउथ हेमिस्फेयर में है। हालांकि ऑस्ट्रेलिया एक रिच कंट्री है, न्यूजीलैंड एक रिच कंट्री है जो कि साउथ हेमिस्फेयर में है, लेकिन फिर भी एक जनरल जो टर्मिनोलॉजी है वो ग्लोबल नॉर्थ की है, जो कि बहुत रिच कंट्रीज़ हैं, यूके, यूके, रशिया, अपने यूएसए, फ्रांस और ये सारी रिच कंट्री है, जर्मनी वगैरह वगैरह। और जो गरीब नेशंस हैं जो वो साउथ हेमिस्फेयर में ज़्यादा है, अफ्रीका तो पूरा का पूरा ही साउथ में है और ऐसे करके सब कुछ है ना। तो जब यहाँ पर यही चीज़ लिखी हुई है पॉवर्टी इन द साउथ, यानी कि ग्लोबल साउथ, यानी कि गरीब कंट्रीज़ में जो पॉवर्टी है उसकी वजह से माइग्रेशन भी बहुत होते हैं। लोग अच्छी ज़िंदगी के लिए, अच्छे मौक़ों के लिए नॉर्थ में चले जाते हैं, यानी कि जो अपने उन कंट्रीज़ में, रिच कंट्रीज़ में चले जाते हैं। अब स्टेट को इंटरनेशनल नॉर्म्स के अकॉर्डिंग स्टेट को रिफ्यूजीज़ एक्सेप्ट कर लेने चाहिए जो कि किसी वॉर वज-, वॉर की वजह से अपनी कंट्री से भाग करके आई हैं। और ज़रूरी नहीं है कि वो माइग्रेंट्स को एक्सेप्ट करें ही करें, ये उनकी मर्ज़ी है, ठीक है, क्योंकि वो वॉलेंटरली आए हैं माइग्रेंट्स और रिफ्यूजीज़ किसी प्रॉब्लम के कारण आए हैं। हर बार ऐसा नहीं होता है कि रिफ्यूजीज़ अपनी कंट्री को छोड़ते ही हैं। अब जैसे कश्मीरी पंडित्स जब आ, इंडिया की ही प्रॉब्लम थी, कश्मीर के थे, उनको वहाँ से भगा दिया गया था, लेकिन वो इंडिया छोड़ करके नहीं भागे थे, इंडिया के दूसरे एरियाज में भाग गए थे। तो ऐसे लोगों को हम इंटरनली डिस्प्लेस्ड पीपल कहेंगे। So guys, I think I should end it here. Um, in the next uh, part we'll study the further thing because time has already came. So this is the end of this video. If you liked, please do hit that like button, subscribe the channel and stay tuned for more.